Hello and I welcome you all मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। अभी जो आपको आपकी स्क्रीन पे दिख रहे हैं, इनका नाम है Santiago Martin और इनको लोग lottery King के नाम से भी कहते हैं। किसी टाइम पे ये Myanmar में एज अ मजदूर काम करते थे, लेकिन जब से electoral bond शुरू किया गया तब से लेके अब तक ये सबसे ज्यादा डोनेशन देने वाले व्यक्ति बन के निकले हैं। हालांकि किसी भी पॉलिटिकल पार्टी या पार्टीज को डोनेशन देने के बहुत सारे तरीके होते हैं, लेकिन जो डेटा अवेलेबल है पब्लिक डोमेन में Election Commissionofindia के वेबसाइट पे, उसके हिसाब से इन्होंने सबसे ज्यादा डोनेशन दिया है। और सदर्न इंडिया में कोई भी ऐसे पॉलिटिकल पार्टीज नहीं होंगे जिस पॉलिटिकल पार्टी में इनका पकड़ नहीं होगा। आज हम इसी के बारे में बात करेंगे, मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन सुझाव है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। ये 15 मार्च का आर्टिकल है the Indian express का, जहां पे आप साफ देख सकते हैं, जहां पे लिखा हुआ है कि ये Myanmar में एज अ laborer काम करते थे और 1988 में ये एक लॉटरी कंपनी को बनाते हैं, जिस लॉटरी कंपनी का नाम रहता है Martin lottery agencies limited in Coimbatore. Coimbatore कहाँ है? तो ये तमिलनाडु में है। भारत में फिलहाल 13 स्टेट्स ही लॉटरी को परमिट करते हैं। अगर आप नाम जानना चाहें तो ये वो 13 स्टेट है। मध्य प्रदेश है, केरला है, गोवा है, महाराष्ट्र है। या तो आप इस वीडियो को पॉज करके आप ये पूरा नाम देख सकते हैं, या तो आप simply India Today dot com website पर जाके आप इंफॉर्मेशन एक्सेस कर सकते हैं। जो Election Commissionofindia का वेबसाइट कहता है वो ये कहता है कि लगभग 5 सालों में Martin ने कुछ 1368 crore का बॉन्ड परचेस किया। एक बात मैं बता दूं कि किसी भी पॉलिटिकल पार्टी या पार्टीज को फंड करने का तरीका और भी सारे होते हैं, लेकिन electoral bond का जो तरीका था ये गवर्नमेंट के हिसाब से लीगल तरीका था। क्योंकि अब ये एग्जिस्ट नहीं करता है तो अब ये कहना कि ये लीगल है वो वैलिड नहीं होगा, क्योंकि इनका जो बिजनेस है वो होप के ऊपर डिपेंडेंट है। और मेजॉरिटी ऑफ टाइम्स ऐसा देखा गया है कि जो लॉटरी खरीदते हैं लोग वो थोड़े से फाइनेंशियली वीक किस्म के होते हैं, जिनको एक उम्मीद होता है कि अगर वो लॉटरी खरीदेंगे तो शायद उनका जो फाइनेंशियल कंडीशन है वो इंप्रूव कर जाए। तो ये जो पूरा बिजनेस है ये कहीं ना कहीं होप के ऊपर, इमोशन के ऊपर बेस्ड है। और क्योंकि इनका ये जो बिजनेस था Martin का था, मतलब अभी भी है, ये एक फाइनेंशियल बिजनेस है, तो इसीलिए कहीं ना कहीं जो सिस्टम है, जो सरकार है, जो पॉलिटिकल पार्टीज है, उनसे कोई भी अपना रिलेशन बिगाड़ना नहीं चाहेगा। और शायद इसीलिए कहा जाता है कि सदर्न इंडिया में कोई भी ऐसे पॉलिटिकल पार्टीज या लीडर्स नहीं होंगे जिनसे इनका रिलेशन अच्छा नहीं होगा या जो इनको नहीं जानते होंगे। क्योंकि Santiago Martin का जो बिजनेस है वो कहीं ना कहीं होप और इमोशन के ऊपर बेस्ड है। तो उसी में क्या होता है कि 2008 में सिक्किम गवर्नमेंट इनके ऊपर एक एलिगेशन लगाते हैं, जहां पे ये कहा जाता है कि इन्होंने 450 crore का स्कैम किया है। और उसी दौरान क्या होता है कि क्योंकि इनके जो पॉलिटिकल रिलेशन होते हैं वो अच्छे होते हैं, तो केरला में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट या कह लें मेन पॉलिटिकल पार्टी है वो है CPIM, क्योंकि हर पॉलिटिकल पार्टी में ये देखा जाता है कि अलग अलग फ्रैक्शंस होते हैं। तो 2008 के आसपास जो सीपीआईएम केरला है, वहां पे उनके कुछ इंटरनल विवाद चल रहे थे। उसी दौरान क्या होता है कि Martin किंग एज एन चंदा वो एक ग्रुप को दो करोड़ रुपया देते हैं। उसके बारे में जैसे ही दूसरे ग्रुप को मालूम पड़ता है तो ये मामला काफी बड़ा हो जाता है और एज अ रिजल्ट क्या होता है कि जिस ग्रुप ने Martin से पैसे लिए थे उसको वो पैसे वापस करने पड़ जाते हैं। अब जो लोग Santiago Martin को जानते हैं वो इस पूरे इंसिडेंट के बारे में कहते हैं कि Santiago Martin के लिए दो करोड़ रुपए का चंदा देना या किसी भी पॉलिटिशियन या पॉलिटिकल पार्टीज के लिए दो करोड़ जैसे अमाउंट को खर्च करना उनके लिए ये कोई बहुत बड़ी अमाउंट थी नहीं। तो इससे ये आप समझ सकते हैं कि Santiago Martin के पास कितने पैसे होंगे और इनके जो पॉलिटिकल रिलेशन होंगे वो किस कदर होंगे। जिस ग्रुप ने 2008 के आसपास ये कहा था कि Santiago Martin से पैसा लेना गलत था, उसी से जब 2015 के आसपास पूछा गया तो उनका जो बोलने का तरीका था या उनका जो Santiago Martin के तरफ जो रवैया था वो काफ़ी फेवरेबल रवैया में कन्वर्ट हो गया था। अब क्योंकि केरला गवर्नमेंट लॉटरी को परमिट करते हैं अपने स्टेट में, तो उनके जो रेवेन्यू है, एनुअल रेवेन्यू, उसमें बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन लॉटरी के पैसे का भी आता है। और लॉटरी कुछ इस तरीके से केरला के फिजाओं में घुल मिल चुका है कि वहाँ के लोग लॉटरी को एक तरीका देखते हैं जिससे कि उनको लगता है कि उनके जो जिंदगी का जो फाइनेंशियल क्राइसिस है शायद वो इसी लॉटरी के द्वारा वो खत्म हो सकता है। उसके बाद 2011 में जब उस वक्त के चीफ मिनिस्टर थे तमिलनाडु के एम करुणानिधि जी, तो उनके लिए एक मूवी को प्रोड्यूस किया गया था जिसमें कि Santiago Martin ने 20 करोड़ रुपए का चंदा दिया था। तो आप ये सब देख सकते हैं किस तरीके से पॉलिटिकल सिस्टम में इनका काफी अच्छा ग्रिप था। और इसी दौरान इनके ऊपर वैसे भी मल्टीपल फ्रॉड के चार्जेस चल रहे थे, उसके बावजूद भी इनके जो पॉलिटिकल कनेक्शंस थे वो कहीं से कमजोर नहीं हुए थे। एक और इंटरेस्टिंग घटना घटता है जब 2014 के अप्रैल के महीने में जब हमारे अभी के प्राइम मिनिस्टर मोदी जी तब सिर्फ कैंडिडेट थे प्राइम मिनिस्टरियल के, तब तमिलनाडु में जो Santiago Martin है उनकी वाइफ नरेंद्र मोदी जी के साथ स्टेज शेयर करते हैं। हालांकि यहाँ पे कहने का ये मतलब नहीं है कि अगर आप किसी के साथ स्टेज शेयर करते हैं तो कोई कनेक्शन है, लेकिन फिर भी एक आदमी जो प्राइम मिनिस्टर का कैंडिडेट है उसके साथ अगर आप स्टेज शेयर कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं ये बता रहा है कि आपका जो एक्सेस है वो वहां तक है। अब क्योंकि Santiago Martin के पास काफ़ी पैसे, इनके पॉलिटिकल कनेक्शंस काफ़ी अच्छे हैं, तो इन बीते 10 सालों में ऐसा देखा गया है कि इन्होंने अपने बिजनेस को काफ़ी एक्सपेंड किया है, जहां पे ये होम्योपैथी हो गया है, हॉस्पिटल हो गए, टेलीविजन हो गए, म्यूजिक हो गए, इन सभी मतलब तकरीबन सभी बिजनेसेस को ये एक्सप्लोर करना चाह रहे थे और अपने बिजनेस को काफ़ी हद तक ये एक्सपेंड भी किए हैं। ये आप डेटा देख सकते हैं जहां पे Future Gaming and Hotel Services ने कितने अमाउंट दिए हैं, आप इस डेटा को बड़े आराम से आप पढ़ के देख सकते हैं। जो सबसे शॉकिंग चीज़ रही वो ये रही कि टीएमसी सेकेंड नंबर पे है और कांग्रेस तीसरे नंबर पे है। उसके बाद में केरला पुलिस Santiago Martin के अलग अलग लोकेशंस पे इलीगल लॉटरी के मामले में इनके ऊपर छापा पड़ता है। 2015 में फिर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट Martin के प्रेमिसेस पे छापा मारते हैं। तमिलनाडु, केरला, कर्नाटका, मतलब पॉसिबली हर उस लोकेशन पे छापा मारा जाता है जहां पे Martin रहता था। 2016 में ईडी ने Santiago Martin के ऊपर छापा मारा मनी लॉन्ड्रिंग के केस में। उसके बावजूद भी Santiago Martin बढ़ चढ़कर पॉलिटिकल पार्टीज को वो फंड करता रहा। लेटेस्ट जो इन्फॉर्मेशन है वो ये है कि मई 2023 में ईडी ने कुछ 457 करोड़ का जो प्रॉपर्टी है उसको अटैच कर लिया मनी लॉन्ड्रिंग के केस में, जहां पे ये कहा जा रहा है कि ये सिक्किम गवर्नमेंट को कुछ 900 करोड़ रुपए का नुकसान किए हैं। तो कहने का ये मतलब है कि एक तरफ तो इनके ऊपर मल्टीपल रेट्स पड़े हैं, इनके ऊपर एलिगेशंस है, उसके बावजूद भी ये पॉलिटिकल पार्टीज को फंड करते हुए आ रहे हैं और पॉलिटिकल पार्टीज फंड्स एक्सेप्ट कर रहे हैं। तो ये बहुत ही एक, एक प्राइम एग्जाम्पल है जहां पे ये मालूम पड़ता है कि पॉलिटिक्स और मनी का एक बहुत ही बड़ा नेक्सस है जो कि शायद कभी खत्म नहीं हो सकता है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.